केनोपनिषद का तीसरा मंत्र पहले और दूसरे मंत्र की ही पुष्टि के लिए है। यानी कि केनोपनिषद का पहला, दूसरे खंड का पहला और दूसरा मंत्र जिस भाव को हमारे भीतर तक पहुंचाना चाहते हैं, उसी भाव को और अधिक बल और अधिक दृढ़ता यह तीसरा मंत्र, दूसरे खंड का तीसरा मंत्र प्रदान करता है। हमने पहले दो मंत्रों में देखा कि परमात्मा को पाने के लिए दरअसल कुछ पाना ही नहीं होता है, बल्कि जो है हमारे पास उसे खोना होता है। हमने कई बार कक्षाओं में, कई बार प्रवचनों में एक बात सुनी होगी, बहुत बार उपदेशकों से सुनी होगी, मुक्ति कैसे मिलती है? तो वहाँ पर एक सूत्र लिखा है, मुक्ति मिलती है ज्ञान से, ज्ञानान मुक्ति। लेकिन उसमें प्रश्न उठता है, क्या जानना है, किसे जानने से मुक्ति मिलती है? तो हमारे मन में स्वाभाविक प्रश्न तो आएगा ना, भाई जानना किस बात को? तो दो तीन चीजें हैं जानने के लिए, सनातन तो तीन ही वस्तुएँ हैं, मैं, स्वयं आत्मा, परमात्मा या तीसरा प्रकृति। इनमें से किसे जानना है कि मुक्ति मिले? तो फिर हमारा मन इन तीनों को जानने के लिए दौड़ता है। चलो प्रकृति को जान लेते हैं, चलो परमेश्वर को जान लेते हैं। प्रश्न यह है कि क्या प्रकृति को शरीर में रहते रहते पूरी तरह जाना जा सकता है? क्या पूरी प्रकृति को जाना जा सकता है? सवाल है नहीं। इसका सहज उत्तर है, अगर प्रकृति को पूरा जान लें शरीर में रहते रहते तो परमात्मा ही न बन जाएँगे, नहीं जान सकते। दूसरा प्रश्न आता है, परमात्मा को जान लें तो शायद मुक्ति हो जाएगी। वहाँ भी फिर हम सोचते हैं क्या परमात्मा को हम पूरा जान लेंगे, कितना है, कैसा है? तो फिर एक समाधान, एक उत्तर निकल करके आता है, परमात्मा को भी पूरा कैसे जाने, क्योंकि जहाँ जहाँ प्रकृति वहाँ वहाँ परमात्मा। अभी अभी तो हमने तय किया था कि पूरी प्रकृति को, पूरे ब्रह्मांड को कैसे जाने, और जब परमेश्वर पूरे ब्रह्मांड में व्यापक है, जब परमेश्वर का कोई और छोर ही नहीं है, प्रकृति तक को तो जानना मुश्किल था, परमेश्वर को पूरा कैसे जाने? प्रकृति तो फिर भी सीमित है, परमेश्वर तो असीमित है।
जब वेद मंत्र कहता है पादोस्य विश्वाभूतानि त्रिपादस्यामृतम दिवि, अगर इस संसार का एक मोटा मोटा मेजरमेंट लिया जाए, बहुत मोटा मोटा, तो कहा कि इस ब्रह्मांड का पूरा का पूरा भाग परमेश्वर के एक चौथाई भाग के बराबर है। यानी पादोस्य विश्वाभूतानि, परमेश्वर के एक चौथाई भाग में ये पूरी प्रकृति है। यानी इस पूरी प्रकृति का सामर्थ्य केवल इतना सा है, बल्कि तीन चौथाई भाग तो परमेश्वर बाहर है। ये परमेश्वर की नाप तौल नहीं है दरअसल, ये परमेश्वर को समझाया जा रहा है कि यदि प्रकृति को पूरी तरह जान भी लिया तो समझ लीजिए कि अभी तो कुछ भी नहीं जाना है। तो जब प्रकृति को ही जानना इतना कठिन है, फिर परमेश्वर को पूरी तरह कैसे जान लेंगे? समाधान आया नहीं, परमेश्वर को भी पूरी तरह से नहीं जाना जा सकता। तो फिर आगे अब तीसरी चीज बचती है स्वयं, मैं, आत्मा। प्रकृति पूरी तरह नहीं जानी जा सकती, परमेश्वर पूरी तरह नहीं जाना जा सकता, तो फिर क्या मैं अपने आप को पूरी तरह जान सकता हूँ? बिल्कुल जान सकता हूँ। संभव है? हाँ संभव है। मैं अपने आप को पूरी तरह जान लूँ, ये बिल्कुल संभव है। और अपने में भी अपने को क्या जानूं? मैं क्यों इस संसार में आया? इस संसार में आने के पीछे कौन सी अविद्याएँ कारण थी? उन अविद्याओं की निवृत्ति कैसे होगी? यानी मैं कौन शुद्ध रूप में, वर्तमान में जो मैं शरीर में हूँ वो किन अविद्याओं के कारण हूँ और इनसे छूटा कैसे जाएगा? इतनी मात्र जानकारी ही अपनी प्राप्त करनी है, अपना स्वरूप, उसके बाद अविद्या और उससे छूटने का उपाय। जब कहा जाता है ज्ञानान मुक्ति, तो किसको जान लेने से मुक्ति? परमेश्वर पूरी तरह नहीं जाना जा सकता, अनुभव में आएगा। ठीक वैसे जैसे कोई कहे कि क्या आप कौन, क्या पसंद है आपको? गुलाब जामुन पसंद है, जलेबी पसंद है, सारी जलेबी खा लो। सारी जलेबी कभी कोई खा सकता है? नहीं, एक हिस्सा चख सकता है। ये बात और है कि पूरी जलेबी में जितना स्वाद है वही स्वाद एक हिस्से में होगा। तो परमात्मा को पूरी तरह से पाना तो असंभव है। फिर कहा ज्ञानान मुक्ति, ज्ञान से मुक्ति होती है, तो वो किस ज्ञान से मुक्ति होती है? दरअसल स्वयं को पूरी तरह से जान लेना। और जब स्वयं को पूरी तरह जान लेंगे, उसके बाद परमेश्वर का रस भी चख लेंगे। इतने मात्र से मुक्ति होती।
इसलिए उपनिषद हमारे संशयों को दूर करते हुए कहती है कि भाई जो सोचता है परमेश्वर को पूरी तरह जान लेंगे, उससे बड़ी अविद्या में कोई नहीं है। और जो कह भी देता है कि मैंने परमेश्वर को जान लिया, वो तो निराही अंधकार में अंधकार में। तीसरा श्लोक इस बात की पुष्टि करता है और कहता है, यस्यामतम तस्य मतम। मैं उस व्यक्ति को धन्यवाद करता हूँ, मैं उस व्यक्ति के आगे शीश झुकाता हूँ, यस्य अमतम, जो आगे बढ़कर के कह दे अमतम, मुझे नहीं पता, मेरा कोई मत नहीं है, मैंने अभी तक कुछ जाना नहीं है, मैंने समझा नहीं है। जो पूरी तरह से पढ़ करके, देख करके, परिश्रम करके आकर के कह दे ना जी मेरे बस की बात नहीं है। यस्य अमतम, जिसका मत नहीं है, जिसे ज्ञात नहीं है, जिस जो कह दे मेरी समझ में नहीं आया है, तो उपनिषद कहती है तस्य मतम। समझ लीजिए मेरी दृष्टि में, परमेश्वर की दृष्टि में तस्य मतम, उसके पास कुछ समझ है। जिसको ये समझ आ गया कि मेरी कोई समझ नहीं है, समझ लीजिए उसके पास समझ है। एक दोहा आप बार-बार सुनते होंगे, संस्कृत में इसे ज्यों का त्यों कहा गया है, संस्कृत से ही संभवतः हिंदी में बदला होगा। आपने एक हिंदी में सुना होगा कि जब जब पेड़ों पर जितने जितने फल लगते जाते हैं, पेड़ उतना उतना झुकता चला जाता है। जितने फल लगते जाएँगे पेड़ उतना झुकता चला जाएगा, उसमें विनम्रता आती चली जाएगी। अच्छा, ये बात सुनने में बड़ी सरल, बड़ी सहज लगती है कि जैसे जैसे फल आते जाएँगे पेड़ वैसे वैसे झुकता चला जाता है। ऐसे ही जितना जितना व्यक्ति विद्यावान होता चला जाता है, जितना समर्थ होता चला जाता है, उसे उतना उतना विनम्र हो जाना चाहिए। बात सुनने में सरल सी लगती है, लेकिन उतनी सरल है नहीं। जब जब व्यक्ति के पास कुछ आएगा वो उतना उतना विनम्र क्यों होगा? क्योंकि उतना उतना अनुभव उसे सिखाता जाएगा कि ये जो आ रहा है ना, ये जितना भी आ रहा है, ये उतना उतना मुझे बताता जाएगा कि मैं कितना अधिक कमजोर हूँ। बात थोड़ी सी जटिल लगी ना समझने में, इसे हमारे गुरु डॉक्टर धर्मवीर जी ने बड़े अच्छे से समझाया।
उन्होंने एक बात कही, और जब हम छोटे बच्चे थे तब समझना थोड़ा सा कठिन था, लेकिन जब उनकी यही पंक्ति हमें एक बड़ी आयु के बाद जब बार-बार मस्तिष्क में दौड़ती थी, कौंधती थी, तो समझ में धीरे-धीरे अपने आप आने लगी। और वो ये कि कुछ बातें केवल अनुभव से आती हैं। हमें लगता था कुछ बातें केवल अनुभव से कैसे आ सकती हैं। वो जीवन को चार हिस्सों में बांट देते थे। वो कहते थे अगर तुम्हें सच में कुछ सीखना है तो सबसे पहले सीखोगे तुम देशाटन से, घूम घूम करके। और कैसे सीख सकते हैं? तो वो कहते थे बाकी सीखोगे अपने मित्रों के पास बैठ करके चर्चा करके, जो सीखा है उसे चर्चा करोगे, ठीक है। तीसरा कैसे सीखेंगे? बोले पढ़ करके सीखोगे, पढ़ करके सीखोगे, देशाटन घूम घूम करके सीखोगे, उसके बाद मित्रों से चर्चा करके सीखोगे। और वो कहते थे बाद में कि शेषम बाकी आयु के साथ में, कालक्रमेण वा, तो बाकी कालक्रम से सीखेंगे। कालक्रम अर्थात अपने आप समय आता जाएगा, आता जाएगा, सीखते जाएँगे। और वो कहते थे कि जैसे जैसे आपकी आयु बढ़ेगी ना, तो आयु के साथ आपको सीखने के लिए एक चीज मन में अपने आप विकसित होती जाएगी, और वो ये कि जो सीखा है वो बेकार लगने लगेगा। मतलब कुछ चीजें उम्र से आएँगी और उम्र भी ये सिखा रही है कि जो सीखा है वो बेकार है, जो सीखा है वो किसी काम का नहीं है। इसे ही कहते हैं विनम्रता। विद्या ददाति विनयम। विद्या जैसे जैसे बढ़ती जाएगी विनय वैसे वैसे आता जाएगा, विनम्रता वैसे वैसे आती जाएगी। उसका कारण क्या है? क्योंकि जो हम सीख रहे हैं दरअसल वो ये बताने के लिए नहीं है कि बाहर क्या है, बल्कि जो हम सीख रहे हैं वो ये बताने के लिए है कि बाहर जितना जानते जा रहे हैं, जानने लायक कितना है वो और अधिक बढ़ता जा रहा है। हमने जितना अभी तक पढ़ा उतना पढ़ तो लिया, पर उससे एक समस्या और आई कि अभी कितना नहीं सीखा है ये और पता चल गया। इसलिए आपने एक वाक्य सुना होगा, जितना पढ़ लो उतना ही कम। अब ये वाक्य वैसे तो मजाक लगता था हमें बचपन में, जितना पढ़ लो उतना ही कम। तो हम तो बल्कि मजाक में यूँ सोचा करते थे बचपन में कि अच्छा जितना पढ़ लो उतना ही कम, तो हम बिल्कुल भी नहीं पढ़ेंगे। तो पढ़ा हुआ कम कितना है, कितना नहीं पढ़ा अभी तक, तो बोले बिल्कुल भी नहीं। भाई जितना पढ़ लो उतना कम, हमने बिल्कुल भी नहीं पढ़ा तो बिल्कुल भी कम नहीं रहा, हमारे पढ़ने लायक जरा भी कम नहीं है, हमने जरा भी कम नहीं पढ़ा है, क्योंकि जितना पढ़ो उतना ही कम है ना, हमने पढ़ा ही नहीं बिल्कुल भी, तो कम है ही नहीं बिल्कुल भी।
लेकिन ये बात तथ्यात्मक रूप में भी बिल्कुल सही है। जितना पढ़ो उतना ही कम, जितना जितना पढ़ते जाएँगे, समझते जाएँगे, उतनी उतनी कमी लगती जाएगी, न्यूनता लगती जाएगी। क्योंकि अध्ययन और विद्या इसलिए बिल्कुल नहीं होती कि हम पूरी दुनिया को समझ लें, अध्यात्म के क्षेत्र की बात कर रहे हैं, बल्कि विद्या अध्यात्म में इसलिए होती है ताकि यह पता चले कि मैं कितना नहीं जानता हूँ, और बस वो भंडार बहुत ज्यादा है। इसलिए उपनिषद कहती है कि जिसने विद्या को इस रूप में जान लिया, मैं खाली हूँ। जिसने कह दिया एक बार अमतम, मेरा कोई मत नहीं है, मैंने हाथ खड़े कर दिए, मैं नहीं जानता ईश्वर, मैंने हाथ खड़ा कर दिए, मैं नहीं समझ पाया ईश्वर को, मैं स्पष्ट स्वीकार करता हूँ कि मेरे पास परमेश्वर को समझने का सामर्थ्य नहीं है, अमतम, मेरा कोई मत नहीं है। तब उपनिषद कहती है तस्य मतम, इसका मतलब उसने कुछ समझ लिया है, इसका मतलब उसमें विनम्रता आ गई है, क्योंकि जिसमें विनम्रता नहीं है उसने विद्या नहीं सीखी है, और जिसने विद्या सीख कर भी कोई कह रहा है कि नहीं मेरे से अधिक कोई नहीं जानता या मैं जानता हूँ, मेरे से अधिक कोई नहीं जानता, ये भले ही ना कहे, यही कह दे कि हाँ मुझे पता चल गया है, मैं जानता हूँ, इसका मतलब विनम्रता तो गायब हो गई, और विनम्रता हटी इसका मतलब विद्या नहीं आई है, विद्या के नाम पर कुछ और ही सीख लिया गया है। इसलिए कह रहे हैं यस्य अमतम तस्य मतम, और कह रहे हैं मतम यस्य, और जो कह दे कि हाँ मैं तो जान चुका हूँ, इसका मतलब अभी तक अविद्या घर किए हुए है, अभी तक अहम भाव घर किए हुए, मतम यस्य न वेदसः। इसलिए जो कहता है मतम मैंने जाना हुआ है, समझा हुआ है, न वेदसः, इसका मतलब उसने जाना ही नहीं है अभी तक, अभी तक वो थोड़ा बहुत आगे बढ़ा है और बस उसी में लिप्त है कि हाँ मैं सब कुछ समझ चुका हूँ, जान चुका हूँ। क्यों? कारण क्या है उसका? कारण अगली पंक्ति बताती है, कहते हैं अविज्ञातम विजानताम, विज्ञातम अविजानताम। क्योंकि आपने देखा होगा ना, अधिकतर आध्यात्मिक व्यक्ति पागलों जैसे हो जाते हैं। आपने ये भी कई बार देखा होगा कि जो व्यक्ति अध्यात्म के छोर तक पहुँच जाते हैं, वो अध्यात्म के छोर पर पहुँचे हुए लोग बिल्कुल ना समझो जैसा व्यवहार करते हैं। कई बार बड़े-बड़े पढ़े लिखे व्यक्ति भी, आधुनिक शिक्षा से लबालब भरे हुए व्यक्ति भी जब अध्यात्म में जाते हैं तो ऐसा लगता है जैसे भिक्षुकवत हो गए हैं, ऐसा लगता है जैसे पागलवत हो गए हैं, ऐसा लगता है जैसे इनको कुछ आता ही नहीं है। नहीं नहीं, सब आता है, जो सीखा है ना वो सब आता है, लेकिन अब जो जाना है वो इस सीखे हुए से ऊपर की चीज है। इसलिए अविज्ञातम विजानताम, जो ये बुद्धिमान लोग घूम रहे हैं पढ़ लिख करके, समझदार बन करके, उनके लिए अविज्ञातम, परमात्मा अविज्ञातम, न जाना हुआ है। उन्होंने अभी नहीं जाना, ये अभी उन्होंने सार को नहीं जाना संसार के। इस संसार को संसार कहते ही इसलिए हैं। अगर किसी व्यक्ति ने संसार को जाना है, इसका मतलब उसने सार को अच्छी तरह जान लिया है। और किसी व्यक्ति ने अगर सार को अच्छी तरह नहीं जाना, निचोड़ को अच्छी तरह नहीं जाना, सम माने अच्छी तरह से सार, निचोड़, तो इसका मतलब उस व्यक्ति ने फिर इस दुनिया को ही अच्छे से नहीं जाना। अविज्ञातम विजानताम, जो व्यक्ति समझदार बनता है वो ना समझ है, और जो आपको दिखाई देते हैं पागलों से, फक्कड़ों से, पूछोगे डिग्री क्या है, सब इंजीनियर थे, पूछोगे क्या क्या आता है, सब आता है। जो पढ़कर हम घूम रहे हैं वो उसको पहले से आता है, फिर ये फक्कड़ से क्यों घूम रहे हो, पागल हो गए हो? नहीं, विज्ञातम, उसने कुछ ऐसा जान लिया है जो अविजानताम, लग रहा है कि ये कुछ नहीं जानता, उसने कुछ ऐसा जान लिया है कि अब तक जाना हुआ बेकार लगने लगा है, बेकार लगने लगा है, छोड़ देता है व्यक्ति उसको। विज्ञातम अविजानताम, जो कहता है नहीं जानता हूँ, जिसको समझ नहीं दिखाई दे रही है, बस वही वास्तव में जानता है। इसलिए आप देखेंगे एक वाक्य जो मुझे बहुत बार सुनने को मिलता है, और आजकल तो वो वाक्य बेकार सा लगने लगा है, बेकार, ठगी से भरा हुआ, धूर्तता से भरा हुआ, हमारी नासमझी को दिखाने वाला वो वाक्य। माता पिता अपने बच्चे से कहते हैं, अगर बच्चा दुकान पर जाए और जाकर के जितने का सामान कहा गया उतने का ले आए, दुकानदार उसे वापस में पचास रुपए का सामान, पचास रुपए दिए, चालीस का सामान खरीदा, दस रुपए वापस देने थे, दुकानदार उसे पचास या सौ का नोट वापस दे देता है, दस की बजाय सौ का दे देता है। बच्चा उसे कहता है नहीं जी ये सौ का आपका है, मुझे तो दस रुपए चाहिए थे, और दस रुपए लेकर के वापस आ जाता है। तो बड़े धन्यवाद के पात्र हैं वो माता पिता, और सौभाग्यशाली है वो संतान जिनके माता पिता कह देते हैं बच्चे बहुत अच्छा किया, प्रसन्न होते हैं। लेकिन ऐसे भी कुछ लोग होते हैं जो कहते हैं भोला है। जिस बच्चे को झूठ बोलना ना आए उसे माता पिता और पड़ोसी भोला कहते हैं। जिस बच्चे को तिकड़मबाजी करनी ना आए उसे कहते हैं भोला है बेचारा। जिसे बार्गेनिंग करनी ना आए हिंदी में कहते हैं ना मोल भाव करना। सौ रुपए की चीज बीस रुपए में कैसे खरीदी जाए, हजार रुपए की चीज दो सौ रुपए में कैसे खरीदी जाए, जिसको ये तरीका ना आता हो, भोला है बेचारा। जिसे समय आने पर कैसे पैसे दे करके अपना काम निकालना है ये ना आता हो, भोला है बेचारा। उसे भोला कह दिया जाता है। बेचारे को समझ नहीं है, ये कह दिया जाता है बेचारे को समझ नहीं है। बल्कि सच बात तो यह है कि जिस व्यक्ति को यह समझ आ जाए, समझ लीजिए उससे ना समझ व्यक्ति कोई नहीं। यानी जिस व्यक्ति ने शराब पीनी सीख ली, जहर पीना सीख लिया, वो व्यक्ति समझदार है कोई? और ये तिकड़मबाजी, ये दुनिया का, संसार का जहर ही है एक तरह से, विष ही तो है। हम जो आत्मा को अपनी पिला रहे हैं वो विष है। मैं एक बात बहुत दिनों से अनुभव कर रहा हूँ, सोचता हूँ आपके साथ साझा कर दूँ, और वो बात ये कि आप देख रहे होंगे आजकल युवाओं को भी, बड़े लोगों को तो खैर है ही, हृदय के रोग बहुत हो रहे हैं। हृदय बड़ा कमजोर होता जा रहा है लोगों का। जरा सी कोई दुर्घटना, बुरी बात हुई नहीं कि हृदय की धड़कन बढ़ जाती है, थोड़ी सी बात होते ही डर शुरू हो जाता है। ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है कि हृदय अचानक से कमजोर नहीं हुआ है, हमने धीरे धीरे हृदय पर चोट पहुंचाई है, हथौड़े मारे हैं उसको, बहुत लंबे समय से मारते आ रहे हैं, बहुत लंबे समय से चोट पहुंचाते आ रहे हैं। कैसे चोट पहुँचा रहे हैं? आप कभी गहराई से अनुभव कीजिएगा, जब भी हम कुछ ऐसा करते हैं जिसमें छल या प्रपंच हो, जब भी हम कुछ ऐसा करते हैं जिसमें असहजता हो, आ, अपनी आत्मा के विपरीत निर्णय कोई हो, तो आप देखेंगे हल्का सा झटका लगता है, धक्का लगता है। उदाहरण के तौर पर चोरी से कोई सामान ऐसे उठा लिया, अब सामने वाला व्यक्ति ढूंढ रहा है, तो हमारे अंदर एक धक्का सा लगता है, मेरे पास ना आ जाए। जिससे हम बचते हैं, जिसका मैंने कभी बुरा किया है और वो सामने पड़ जाए, उसे देखते ही यहाँ एक धक्का लगता है। जब भी मैं कुछ गलत काम करता हूँ, धक्का लगता है। मैं बिना टिकट ट्रेन में चढ़ गया, टीटी उधर से आ रहे हैं, धक्का लगता है देखते ही। तो यहाँ हल्का सा धक्का जीवन में कितनी बार लगा होगा, उसे जरा एक बार अगर सामान्य सामान्य सा अगर गणना करके देखें तो अगर हम एक दिन का एक बार भी मान लें, हालाँकि ऐसा होता नहीं है, एक दिन में चार पाँच बार ऐसी घटनाएँ हो जाती है, क्योंकि हम तो हर कदम पे सोचते हैं, हमारा लोभ, हमारा लालच हर कदम पर हमसे ऐसे काम करवाता है जिन कार्यों में कहीं ना कहीं छल हो, दूसरे का कहीं ना कहीं अहित हो, सरकार का हो, समाज का हो, किसी व्यक्ति का हो, हमारा लोभ, लालच, स्वार्थ कहीं ना कहीं ऐसे हर दिन में दसियों बार ऐसे कर्म करवाता रहता है हमसे।
और जब भी हम ऐसा कर्म करते हैं, यहाँ एक धक्का लगता है। वो लगता पहले मस्तिष्क है, में है, मस्तिष्क से यहाँ लगता है। और ये जितनी बार धक्का लगता है, उतनी बार क्या लगता है? हृदय को कोई ठेस नहीं पहुँच रही होगी। हमारा हृदय इतना मजबूत है कि उसके लगातार चोट पहुंचेगी और वो कमजोर नहीं होगा। लगातार हमारे मस्तिष्क को चोट पहुंचेगी और वो कमजोर नहीं होगा। इसलिए किसी का हृदय कमजोर है, किसी का मन कमजोर है, तो वो एक दिन में नहीं हुआ है। बंधु, वो बहुत दिनों से लगातार उस पर चोट पहुँच रही थी। हम लगातार ऐसे कर्म करते आ रहे थे जिन कर्मों के कारण हम बार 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 आत्मग्लानि, बार बार आत्महीनता, बार बार आत्महंता बने जा रहे थे। ऐसी परिस्थितियाँ जब जब आएँगी तब तक हमारा हृदय कमजोर होगा, दुर्बल होगा, तब तक हमारा मन दुर्बल होगा। और जब जब मन दुर्बल होगा, हृदय दुर्बल होगा, हम पूरी तरह से भी दुर्बल होते चले जाएँगे। इसीलिए तो ये जो आजकल हृदय के रोग हो रहे हैं, हार्ट अटैक आ रहे हैं, हृदय आघात आ रहे हैं, ये अचानक नहीं आ रहे हैं। व्यक्ति कमजोर हो गया है समाज की समस्याओं को दूर करने में, जब उसे खड़ा होना पड़ता है सामने तो वो डरता है। आप देखिएगा, पड़ोसी पड़ोसी की सहायता के लिए खड़े होते डरता है, पुलिस केस ना बन जाए। व्यक्ति व्यक्ति की सहायता करते डरता है, कहीं पुलिस के पचड़े में मैं ना फंस जाऊँ। हम किसी को पैसे देने में, जब किसी की सहायता करते हैं पैसे देकर तो डरते हैं, कहीं पता न चले वापस न दे कहीं। हम जब भी किसी की सहायता करना चाहते हैं तो हमारे मन में एक प्रश्न आता है, कहीं मैं तो नहीं फंस जाऊँगा। और जब मुझे लगता है मैं फंस जाऊँगा तो मैं ऐसे काम करने से डरता हूँ। इसीलिए व्यक्ति व्यक्ति की सहायता नहीं करता, डरता है, संगठन के रूप में कर देता है, लेकिन इंडिविजुअल व्यक्तिगत रूप से सहयोग करने में हम सब डरते हैं। कोई गलत हो रहा है कुछ काम, बाकी कोई कुछ नहीं कर रहा है, मुझे खड़ा होना पड़े, नहीं होता, क्योंकि पूरा समाज ही नहीं खड़ा है। ये जो अंदर कमजोरी आ गई है, दुर्बलता आ गई है, ये दुर्बलता एक दिन का परिणाम नहीं है। हमने यहाँ बार-बार ठेस पहुंचाई, हम स्वयं अंदर से भीतर से इतने बलिष्ठ नहीं है, भीतर से इतने आत्मविश्वासी नहीं है कि किसी गलत का विरोध कर सकें, क्योंकि हमने लाखों बार वही गलत काम किया है। तो इसलिए हम शारीरिक और मानसिक दोनों तौर पर दुर्बल हुए हैं। इसलिए उपनिषद इस बात को बड़े सहज रूप से समझाती है। वो कहती है कि जो व्यक्ति बलिष्ठ है वो दरअसल इस बात से बलिष्ठ है, उसकी बलिष्ठता, उसकी बलवत्ता केवल इस बात में छिपी हुई है कि उसने अपने आप को कभी ठेस ही नहीं पहुंचाई।
उसने अपने आप को पहले से ही बड़ा विनम्र रखा है। उसने अपने ऊपर इन प्रवृत्तियों को, इन लालचों को हावी होने ही नहीं दिया। और जब हावी नहीं होने दिया तो उसने समझ लिया, अपने को समझ लिया, बाहर की निस्सारता को समझ लिया, बलिष्ठ है भीतर से। इसलिए जो व्यक्ति बलिष्ठ है वो जानता है मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ, क्यों आया हूँ, कैसे जा सकता हूँ। इसलिए भीतर से बड़ा मजबूत होता है। इसलिए आप देखेंगे कि जो व्यक्ति झुका हुआ है, विनम्र है, दरअसल वो उसकी कमजोरी नहीं बल्कि उसकी बलवत्ता को बताता है। जो कह देता है यस्य अमतम, अजी मैं नहीं जानता हूँ, मैं नहीं जानता हूँ, दरअसल ये उसकी कमजोरी नहीं है, ये उसकी विनम्रता है। क्यों? क्योंकि जिस पेड़ की डालियाँ जितनी अधिक लचीली और झुकी हुई होंगी, वो उसकी दुर्बलता नहीं बल्कि उसकी बलिष्ठता, बलवत्ता का प्रतीक होती है। आपने देखा होगा बहुत से पेड़ होते हैं जो बहुत लचीले होते हैं, जिनमें एक पेड़ होता है शहतूत का पेड़। आप में से बहुत लोग जानते होंगे। शहतूत का पेड़ बहुत लचीला होता है, आप उसकी डाली पकड़ो, पकड़ करके यूँ घुमा दो, टूटेगी नहीं। और कहते हैं शहतूत का पेड़ बहुत मजबूत माना जाता है, इसलिए कारण क्योंकि वो टूटता नहीं है। कितना ही लचीला, कितना झुका लो उसको, कितना मोड़ लो उसको, मुड़ जाएगा, डाली टूटेगी ही नहीं। वहीं पर बहुत सारे पेड़ होते हैं जिनमें से आपने अरंड का नाम सुना है? बिल्कुल सुना होगा। उसकी डाली को जरा थोड़ा सा झुका के देखिएगा, मोड़ करके देखिएगा, वो मुड़ेगी ही नहीं कभी। मुड़ेगी नहीं तो लगेगा कि अरे बलवान है, मजबूत है। ना जी, बिल्कुल भी मजबूत नहीं है, वो कमजोर है। आप थोड़ा सा मोड़ करके देखो और टूट जाएगी वो। तो जिसमें जरा सा भी लचीलापन नहीं है, जिसमें ये स्वीकार करने की हिम्मत नहीं है कि मैं नहीं जानता हूँ, जिसमें ये स्वीकार करने की हिम्मत नहीं है कि नहीं मैं छोटा हूँ, जो व्यक्ति दूसरों को सम्मान नहीं दे सकता, जो व्यक्ति दूसरों को अपने से बड़ा नहीं कह सकता, जो व्यक्ति दूसरों को अपने से बड़ा विद्वान नहीं समझ सकता, वो व्यक्ति भला क्या बलवान होगा। वो तो पहले से ही टूटा खड़ा है, उसके भीतर तो पहले से ही टूट फूट हो चुकी है, और आगे क्या होगी। इसलिए कह रहे हैं यस्य अमतम, जिसने कह दिया मैं नहीं जानता हूँ, बड़ा बलवान है, समझ लीजिए तस्य मतम। क्यों? क्योंकि अविज्ञातम विजानताम, जो समझदार लोग बने फिरते हैं ना, वो समझदार लोग जीरो, शून्य पर हैं। और विज्ञातम अविजानताम, और जो कह रहे हैं कि हम नहीं जानते, जो ना समझ दिखाई दे रहे हैं, दरअसल वो ना समझ नहीं है, लग रहे हैं ना समझ, उन्होंने अपने को भीतर से परिपक्व बनाया है।
उन्होंने अपने को भीतर से अंदर से विकसित किया है, इसलिए बाहर से वो नासमझ दिखाई दे रहे हैं। और एक बहुत ही सुंदर पंक्ति जो अगले चौथे श्लोक से प्रारंभ होगी, इसके लिए बड़ा अधिक समय चाहिए इसे समझने के लिए और समझाने के लिए, इसलिए चौथे श्लोक पर हम कल विचार करेंगे, इस पर आज विचार नहीं करेंगे। आज के संबंध में यदि कोई प्रश्न हो, कोई चर्चा हो तो आपका स्वागत है। आप लोग जीवन में एक बात देखिएगा, अधिकतर हम लोग जो हैं, अधिकतर हम लोग अपने को बाहर से जैसे पेंट करके दिखाते हैं ना कि घर बहुत मजबूत नहीं है लेकिन बाहर से पेंट वेंट करके अच्छे से दिखा दें। सामान अधिकतर बाजार में जो सामान बिकता है उसमें भी अंदर से मजबूत नहीं होता है, लेकिन बाहर से बढ़िया रंग रोगन करके परोस दिया जाता है। ऐसे ही बहुत अधिक लोग संसार में आपको मिलेंगे जो केवल बाहर से दिखने का प्रयास करते हैं। उदाहरण के तौर पर बाहर से गुस्सा दिखाने का प्रयास करेंगे, लेकिन अंदर से कमजोर होते हैं, डरे हुए होते हैं। बाहर से सुंदर दिखने का प्रयास करेंगे, अंदर सुंदरता बिल्कुल नहीं होती है। बाहर से कपड़े ऐसे पहनेंगे बिल्कुल ठीक, अंदर से शरीर बड़ा बीमार होता है। तो वो जो कुछ है ना, हमारा एक बाहरी दिखावा लगातार ये बता रहा है कि मैं बहुत कुछ हूं, लेकिन भीतर से कुछ भी नहीं है। वहीं उलट आप देखेंगे जो व्यक्ति भीतर से शारीरिक रूप से स्वस्थ है, जो व्यक्ति भीतर से सुंदर है, जो व्यक्ति भीतर से मजबूत है, वो कभी बाहर से नहीं दिखा। आप अधिकतर देखेंगे बलवान व्यक्ति सदैव क्षमावान होगा, वो क्षमा कर देगा, वो कमजोर व्यक्ति से कभी लड़ेगा नहीं, उसे डांटेगा नहीं, क्योंकि वो पता है बलवान है, कमजोर उसका कुछ बिगाड़ ही नहीं पाएगा, इसलिए वो सदैव क्षमा कर देता है। वो जानता है क्षमा कर भी दिया फिर भी आएगा, फिर भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, क्योंकि अंदर से बड़ा भरोसा है उसको। जब व्यक्ति भीतर से बड़ा शारीरिक रूप से स्वस्थ होता है तो बाहर से दिखाने का प्रयास थोड़ा कम करता है अपनी स्वस्थता को, कि चेहरे पर क्रीम लगाएगा कि कुछ और लपेटेगा। वो स्वस्थ है, वो भीतर से स्वस्थता चेहरे पर दिखाई दे रही है, शरीर में दिखाई दे रही है। वो फिर बाहर की जो डोज है वो बहुत कम लेगा, वो जो पेय पदार्थ होते हैं, एनर्जी ड्रिंक्स होते हैं, वो नहीं लेगा। ये सब बाहर का लबादा है। क्यों? इसको आप यूं समझ सकते हैं कि एक व्यक्ति जो सच में जानता है, या यूं कहिए एक व्यक्ति जो सच में ठीक है, वो बाहर से कम दिखाने की कोशिश करेगा कि मैं ठीक हूं। तो यस्य अमतम तस्य मतम, जो सच में है वो कभी दिखाएगा नहीं, और जो नहीं है, मतम यस्य, यानी जो दिखा रहा है कि मैं ऐसा हूं, मैं ऐसा हूं, मैं वैसा हूं, समझ लीजिए अंदर से उतना ही कमजोर है। तो मतम यस्य न वेदस, ये तो बिल्कुल एकदम आमने सामने का सिद्धांत है, समाज में भी अनुभव कर सकते हैं। जो जितना दिखा रहा है समझ लीजिए अंदर से खाली है, और जो नहीं दिखा रहा है समझ लीजिए अंदर से मजबूत है, इससे नहीं भिड़ना। ये तो हम वैसे भी अनुभव कर सकते हैं।
तो जो लोग जो जंगलों में रहते हैं, पहाड़ों पर।